Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं vector algebra mislaneous exercise का question number 12 देखते हैं क्या है Let A vector equal to I plus 4J plus 2K, B vector 3I minus 2J plus 7K and C vector 2I minus J plus 4K Find a vector D which is perpendicular to both A and B and C dot D is equal to 15 यहाँ पर क्या करना है हमें ध्यान से देखो, हमें एक D vector find out करना है जो A और B के perpendicular हो और उसका अगर C के साथ dot product किया जाए तो वो क्या है हमारा 59 ठीक है, तो D vector हमें find out करना है तो हम D को ही assume कर लेते हैं Let D vector is equal to, यहाँ पर क्या मान लेंगे इसको, XI plus YJ plus ZK तिनों component मान लिए हमने इसकी, X axis में भी, Y axis में भी और Z axis में भी अब अपने question के तरीके से चलते हैं, यहाँ पर देखो बच्चो क्या दे रखा है, C dot D equal to 15 दे रखा है C dot D equal to 15 एक के condition के इनुसार चलेंगे, C क्या है हमारा, यह vector तो यहाँ पर क्या जाएगा, 2I minus J plus 4K, इसकी dot product किसके साथ, D vector के साथ, क्या मानना था हमने, XI plus YJ plus ZK is equal to किसके हो जाएगा, 15 के कोई दिक्कत नहीं है, multiply grow 2 की X से करेंगे, 2X minus 1 की Y से करेंगे, minus Y, 4 की Z से करेंगे, plus का 4Z is equal to 15 equation number first, समझ में आ गई या नहीं आ गई ऐसे ही हमें 2 equation और निकालनी है, और उन तिनों को show out करके अगर मैं X, Y, Z की value find out कर दो, तो मुझे D vector असानी से मिल जाएगा, ठीक है ना, अब देखो बच्चो, 2 equation और कैसे निकलेंगे, यहाँ पे देखो हमें क्या दे रखा है, कि जो D vector है, वो A और B के भी perpendicular है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, as, D is perpendicular to A and B, दोनों के साथ perpendicular है, तो इसका मितलब क्या होगा, A dot D is equal to किसके होगा, 0 के, and B dot D, B की D के साथ भी dot product किसके होगी, 0 के, क्योंकि अगर दो vector perpendicular होते है, तो उनकी dot product क्या होती है, 0 के इकबल होती है, बस यही करनी है हमें, A vector क्या है हमारा, I plus 4J plus 2 के, तो I plus 4J plus 2 के, इसकी dot product किसके साथ, D vector के साथ, XI plus YJ plus Z के, is equal to किसके, 0 के, तो क्या आगया है, यहाँ पर X की बन से करेंगे, तो X, 4 की Y से करेंगे, तो 4Y, 2 की Z से करेंगे, तो 2Z is equal to 0, equation number आ गई, second, आ गई न, ऐसे भी, dot D निकाल लेंगे, B vector क्या है हमारे पास, यह रहाँ, 3I minus 2J plus 7K, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 3I minus 2J plus 7K, इसकी dot product किसके साथ, D vector के साथ, XI plus YJ plus ZK, is equal to 0, तो यहाँ पर क्या जाएगा, 3K X से multiply, 3X, minus 2Y से minus 2Y, 7 की Z से plus का 7Z, is equal to 0, equation number 3, हमारे पास आगई यह तीन equation, अब इन equations को, 3 variables को कैसे sol out किया जाता है, ध्यान से देखो, यहाँ पर हमारे पास जो भी equation है, उनको एक बार लिख लो, 2X minus Y plus 4Z, is equal to 15, और क्या है, X plus 4Y plus 2Z, is equal to 0, और 3X minus 2Y plus 7Z, is equal to 0, यह तीन equation है, हमारे पास, इनको आपस में sol out करेंगे, X, Y, Z की value निकालेंगे, अब value निकालना easy होता है वैसे तो, ठीक है, अगर हमारे पास ऐसा कोई हो, कि इन दो equations को add करने से कुछ eliminate हो रहा हो, इन दो को add करने से, यहाँ पर variable eliminate हो रहा हो, तो easily हो जाता है, बट यहाँ पर ऐसा नहीं है, इस question में, कैसे करें, देखो ध्यान से, यहाँ पर Y है हमारे पास, दिखाई दे रहा हैं, और यहाँ पर अकेला X है, जिसके सथ कोई भी coefficient नहीं है, यहाँ से क्या करो, X की value निकाल लो, equation number second से, इस equation से, तो X is equal to क्या हो जाएगा बच्चो, इसको उस तरफ लेके जाएंगे, minus का 4Y, minus क 2Z, होगा या नहीं होगा, कोई भी problem नहीं है, इसको क्या करो, किसी एक equation में put कर दो, इस equation में put कर लो, equation number first में, यह first थी, यह second, यह third, इस value को किस में put करो, put in first, put in equation first, X की जगा है, minus 4Y, minus 2Z, put करेंगे, देखते हैं, यहाँ पर, 2 into minus का 4Y, minus का 2Z, minus Y, plus 4Z, is equal to 15, तो यहाँ पर क्या आगया, 2 की अंदर multiply करो, 2, 4, 8, minus का 8Y, 2 की minus 2 से करेंगे, तो minus का 4Z, और यहाँ पर minus का Y, plus में 4Z, is equal to 15, यह plus का 4Z, minus का 4Z, cut गया, minus Y और 8Y क्या हो गया, minus का 9Y equal to 15, और Y is equal to क्या आगया, बच्चो, minus का 15 by 9 आगया है यह नहीं आगया, आगया है यह नहीं आगया, Y की value मिल गई आपको, अब Y की value मिल गई तो हम क्या करेंगे, X और Z की और निकल लेंगे, अब यहाँ पर देखो, equation first पे नज़र डालो, यहाँ पर क्या है हमारे पास, 2X from first and third, कोई भी दो equation ले सकते हो, आप घबराने की ज़रूरत नहीं है, कैसे भी soul out हो जाएगा, यहाँ पर क्या है, 2X plus का 4Z is equal to 15, minus Y है इस तरफ जाएगा, plus का Y हो जाएगा, यह नहीं हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, Y की value पुट कर लेंगे, यहाँ पर, तो क्य 3 से कटो गरो, 3, 5, 15, 3, 3, 9, minus का 5 by 3 हो गया यह, तो यहाँ पर minus का 5 by 3 पुट कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है ना, ठीक है, इसको soul out कर लो, तो क्या आगया, 2X plus का 4Z is equal to 15, 3, 45, 45 में से 5 गया तो 40 by 3, यहाँ आगे मेरे पास equation number 4, दो variable में मिल गी मुझे, X और Z में, अब X औ equation, इसमें देखो बच्चो, हमें X और Z चाहिए, तो क्या आजेगा, यहाँ पर 3X plus का 7Z is equal to minus 2Y को उस तरफ लेके जाएंगे 2Y, तो यहाँ पर क्या हो गया, 3X plus 7Z is equal to 2 into Y की value क्या थी, minus का 5 by 3, यही थी ना, minus का 5 by 3, पुट कर लिया, तो क्या equation बन गई, 3X plus 7Z is equal to 2 की minus 5 से क equation 4 और equation 5, अब यहाँ पर ध्यान से देखने की बात यह है, कि इन में से ना तो X का variable, ना तो X का coefficient equal है ना Z का है, तो कैसे करेंगे, इस equation को 3 से multiply कर लो, इसको 2 से कर दो, इसको देखो simple वे से करते हैं, 2X plus 4Z, 2X plus 4Z is equal to 40 by 3, यह थी हमारी equation number 4, और fifth equation क्या आई है हमारी, यह आई है 3X plus 7Z is equal to minus 10 by 3, equation number 5, दो equation आगे ना, आब इजली soul out कर सकते हो आप इनको, उपर वाली equation को 3 से multiply कर लो, इसको 2 से, तो क्या बन जाएगा, 3 से multiply करके 6X plus 12Z is equal to 3 से 3 कट गया, तो यह 40 हो गया, 2 से करो 2, 3 जा 6X, प्लस में 2, 7 जा, 14Z is equal to minus 20 by 3, आब इसको क्या अगरो subtract कर दो, कट गया, minus के 14Z में से 12Z गया, minus का 2Z is equal to, यह minus का प्लस हो गया, तो 40 plus 20 by 3, कितना हो गया यह, हमारा, यहाँ पे minus का 2Z is equal to, 43 जा क्या होता है, 120, 120 में 20 add करेंगे, तो क्या हो गया बच्चो, 140 by 3, 2 से इसको काटेंगे, तो 70 पे चला गया, तो Z is equal to क्या आगया, minus का 70 by 3, आगई Z की value हमारे पास, अब X की और निकाल ली है, किसी भी equation में put कर लो, यह equation है, हमारे पास, 6X plus 12 into Z की value क्या है, minus का 70 by 3, is equal to 40, तो यहाँ पे 3, 4, जा 12, 6X is equal to क्या जाएगा, 7, 4, जा 28, इस तरफ जाएगा तो, 28 और 40 क्या हो गया हमारा, 320, X is equal to क्या हो गया, 320 by 6, 6 से काट दो, 6, 5, जा 30, और फिर बच गया हमारा यहाँ पे, 20 हो गया 6, यह पूरा complete नहीं कट रहा है बच्चों, तो हमें यह 2 से काटना पड़ेगा, 2 से काटेंगे तो यह 160 by 3 आगया, X की value, X is equal to 160 by 3, तिन्नों value मिल गी, मुझे X भी मिल गया, Z भी मिल गया, Y भी मिल गया, आप इसको और तरिक्के से भी sol out कर सकते हो, जैसा कर सको, थोड़ा सा complication जरूर है, ऐसे ही value पूट करके निकालना है, अब vector क्या हो जाएगा, हमारा D is equal to, XI था, मतलब 160 by 3I, प्लस YJ था, यह रहा, और Z के, तो Y की value क्या आई थी हमारी, Y की value आई थी माइनस का 5 by 3, तो यह क्या हो जाएगा, माइनस का 5 by 3J, और फिर प्लस में, प्लस नहीं आएगा, यह भी माइनस आएगा, माइनस का 70 by 3K, this is the answer, यह आगया, मेरा vector D, clear हो गया, कैसे करना है, main काम, यहाँ पे X, Y, Z की value निकालना था, थोड़ी सी complication लगेगी आपको, थो कोई बाकी कुछ दिक्कत की बात नहीं है, कोई भी problem लगे, आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपकी help जरूर करूँगा, thank you students for watching next classes video,